चाँद की चोरी। एक बार की बात है, डपलीपुर नाम का एक गांव था जहां पिछले कुछ सालों से करवा चौथ के दिन चांद गायब हो जाया करता था। करवा चौथ आने वाला था, इसलिए गांव की एक औरत दूसरी औरत से कहती है,
अरे चिंटू की अम्मा, एक हफ्ते बाद ही करवा चौथ है। इस बार भी अगर चांद नहीं निकला तो क्या होगा गांव की औरतन का।
अरे कीड़े पड़े तेरे मुंह में, जब भी मुंह खोलती है कुछ खराब ही बोलती है। क्यों नहीं निकलेगा चांद?
ये लो जी, अरे चांद नहीं निकलता सो अलग बात है, मैंने जो दो सच्ची बातें कह दी तो तिल बिलाने लग गई तू। इतना ही है तो जाकर ढूंढ लेना चांद चोर को, और नहीं तो देख लेते हैं इस बार कौन सा चांद निकलेगा जिसे देखकर तू अपने करवा चौथ का व्रत तोड़ेगी। बढ़िया ही।
प्रेमा की बात सुनकर एक बार के लिए विमला घबरा जाती है और अपने घर जाकर अपनी सास और पति से इस बारे में बात करती है।
अरे अम्मा, आज ना जी बड़ा घबरा रहा है। प्रेमा है ना, कह रही थी कि इस बार भी चांद नहीं निकलेगा। ये 2 सालों से हम करवा चौथ का व्रत तोड़ नहीं पा रहे हैं और तब इसे ये बीमार भी चलने लगे हैं। इनको कुछ हो गया तो हम क्या करेंगे? चांद कौन चुरा रहा है अम्मा?
अरे भाग्यवान, चांद की चोरी नहीं होती, चांद बादलों में छिप जाता होगा।
बसंत एक साइंटिस्ट था, पर गांव की प्रगति के कारण वो गांव में रहकर नए नए आविष्कार किया करता था। बसंत इस कारण चांद की चोरी को एक अंधविश्वास से ज्यादा और कुछ नहीं मानता था।
मैं कह रही थी आप तो साइंटिस्ट है ना, अरे चांद बना लीजिए ना एक नया करवा चौथ के लिए।
अब इसे मैं क्या समझाऊं? अब हाँ ठीक है, मैं लैब में जा रहा हूँ, करता हूँ कुछ।
एक हफ्ते बाद करवा चौथ की रात एक चुड़ैल पेड़ पर बैठी हुई चांद को देखती हुई कहती है,
आखिरकार फिर से वो दिन आ ही गया जिस दिन मैं मेरे चांद के साथ खेलूंगी। कितना चमकदार है तू। बस अब हो गया, अब से बस करवा चौथ को ही नहीं, हमेशा तू मेरे पास रहेगा। मेरा चांद बन गया।
रात को सभी औरतें गांव के बीचों बीच सज धज कर इकट्ठा होती है और चांद का इंतजार करती रहती है।
हम तो ठहरे विधवा, हमें का लगता तो नहीं कि आज भी चांद निकलेगा।
सभी लोग गांव के चौराहे में खड़े चांद का इंतजार कर रहे होते हैं। तभी जैसे ही चांद निकलता है, एक बड़ी सी रस्सी फंदे के आकार में चांद की तरफ जाती है और चांद को जंगल की तरफ खींचने लगती है। और देखते ही देखते इसके पहले कि कोई व्रत तोड़ पाता, चांद गायब हो जाता है।
अब तो हो गया ना सबको यकीन कि चांद की चोरी होती है। बड़ी आई साइंटिस्ट की बीवी, अरे बड़ी बड़ी बातें कर रही थी ना, अब तोड़ अपना व्रत चांद के बिना है।
जैसे ही चुड़ैल चांद को चुराती है, रात के समय में सूरज निकल आता है।
हे भगवान, रात के 8 बजे सूरज कैसे निकल आया? अब अगर चांद चला जाएगा तो सूरज ही ना निकलेगा।
पर ऐसा तो कभी नहीं हुआ अब तक। पहले तो बस करवा चौथ के दिन चांद गायब हो जाता था, पर इस बार तो चांद की चोरी हुई है। अंधेरे में तो जैसे तैसे रात गुजार लेते, अब अगर रात हुई ही नहीं तो हम लोग सोएंगे कैसे?
अरे पर ऐसा कैसे हो सकता है? कोई चांद को चुरा कैसे सकता है? ये तो साइंस के खिलाफ है। अब तेरे साइंस के चक्कर में ही हुआ है ये सब। मैं तो पहले ही कहता था कि ये किसी चुड़ैल का काम है, वरना किसी इंसान की इतनी मजाल जो चांद को छुपाते। पर हमारे साइंटिस्ट साहब इन सबको दकियानुसी कह रहे थे। लो जी भुगतो अब।
गांव की औरतें पिछले साल की तरह बिना चांद देखे ही अपना व्रत तोड़ती है और फिर सभी अपने अपने घरों में सोने चले जाते हैं।
अरे बसंत, मेरे कमरे में बहुत रोशनी आ रही है, आँख ही नहीं लग रही मेरी। कोई उपाय लगाना। जा छज्जे पर कपड़े डाल दे, शायद रोशनी कुछ कम हो तो मैं सो पाऊं।
बसंत छज्जे में कपड़ा डाल देता है, पर फिर भी घर में रोशनी आती ही रहती है।
इतनी तेज धूप में कैसे सोऊं मैं? मेरी तो आँख ही नहीं लगेगी इतनी रोशनी में।
गांव वाले भी जैसे तैसे रात काटते हैं। रात भर अपनी माँ को जगा हुआ देखकर बसंत का मन बहुत दुखी होता है। जैसे ही दिन के 5 बजते हैं, बसंत जंगल की ओर जाता है, जहां पिछली रात चांद खींचता हुआ चला गया था। जंगल का नजारा देखकर बसंत के होश उड़ जाते हैं। जहां पूरे गांव में रोशनी थी, वहां जंगल में अंधेरा था और एक गुफा से चांद की रोशनी आ रही थी। बसंत उस रोशनी का पीछा करते हुए गुफा की ओर जाता है, जहां वो देखता है कि चुड़ैल चांद से खेल रही है।
ये साइंस के खिलाफ कैसे हो सकता है? अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा मुझे। मतलब चुड़ैलें सच में होती है? पर अब इससे चांद को वापस लूं कैसे? तुम इतने अंधेरे में रहती हो, मन लग जाता है तुम्हारा?
बहुत अच्छे से लगता है मेरा मन। तुम्हें उससे क्या?
तुमने हमारा चांद चुरा लिया, अब हम लोग कैसे रहें? इतने उजाले में रात से मेरी माँ सोई नहीं है। चांद चोर चुड़ैल कहीं की। चांद को वापस आसमान को लौटा दो।
नहीं नहीं, नहीं, ऐसा नहीं करूंगी मैं। मेरे पास खेलने के लिए कुछ है ही नहीं। पूरे साल मैं करवा चौथ का इंतजार करती थी, जिस दिन चांद सबसे बड़ा होता था। बाकी कितने दिन दिए हैं ना मैंने तुम लोगों को चांद। अब नहीं, अब से चांद बस मेरा है।
बसंत गांव वापस जाकर चुड़ैल की कही बात सबको बता देता है।
और मैंने तो पहले ही कहा था ना कि ये किसी चुड़ैल का काम है। अब तो मान गए ना। अगर हमें चुड़ैल से चांद को वापस लेना है तो उसके बदले में कोई चमकदार चीज देनी होगी जो हूबहू चांद जैसी दिखती हो, या कुछ ऐसा जो उससे भी ज्यादा चमकदार हो।
वैसे तो मैं ऐसी ही किसी चीज को बना रहा था। सोचा था विमला को गिफ्ट करूंगा करवा चौथ के दिन। जब से करवा चौथ के दिन चांद निकलना बंद हुआ है, बड़ी उदास रहने लगी थी विमला। अब मैं उसी चांद को पूरी तरह बना लेता हूँ और उस नकली चांद को चुड़ैल को दे दूंगा और असली चांद को मेरी विमला को।
आप कितना प्यार करते हैं जी मुझसे।
बसंत अपने लैब में हूबहू असली चांद के जैसा ही एक नकली चांद बनाता है, जिसमें और भी अलग अलग तरह के रंग होते हैं। वो चांद कभी लाल रंग का जलता तो कभी पीला तो कभी नीला। बसंत और प्रीतम उस चांद को लेकर जंगल में जाते हैं, जहां चुड़ैल की नजर उस नकली चांद पर पड़ती है।
ये क्या है, इतनी चमकदार गेंद? ये तो मेरी गेंद से भी ज्यादा चमकदार है।
तुम्हारी गेंद में तो दाग भी है और बस एक ही रोशनी निकलती है इससे। ये वाला तो देखो कितना चमकदार है और कितनी सारी रोशनी है इसमें।
हाँ, मुझे तुम्हारा गेंद चाहिए, मुझे दोगे क्या अपना गेंद?
हाँ हाँ ठीक है, दे देंगे, पर एक शर्त पर। हम दोनों अपनी गेंद को आसमान की तरफ उछालेंगे। अगर तुम्हारा गेंद ज्यादा ऊपर गया तो हमारा गेंद तुम्हारा, और नहीं तो जैसा है वैसा ही रहेगा।
चुड़ैल बसंत की बात को मान लेती है और चांद को जोर से आसमान की तरफ फेंकती है। चुड़ैल की चांद को आसमान की तरफ फेंकते ही चांद आसमान से लग जाता है और पूरे गांव में पहले की तरह रात हो जाती है।
देखो देखो, मैं जीत गई, अब मुझे दे दो अपना गेंद। <laughs>
चांद वापस आसमान में लग जाता है। चुड़ैल उस नकली चांद को लेकर बहुत खुश हो जाती है और उस दिन के बाद से कभी भी गांव में दोबारा चांद की चोरी नहीं होती और सभी औरतें वापस से करवा चौथ मना पाती है।